shukla study point आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम आपको यह बताएंगे कि आखिरकार आपको तैयारी कैसे करनी है। BA second year third semester की परीक्षा आप दे चुके हैं, 4th semester में पहुंच चुके हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं, लगातार आप कमेंट्स कर रहे थे, तो मैंने सोचा एक वीडियो आप लोगों के लिए बनानी चाहिए। तो उसी के माध्यम से आपके समस्त प्रश्नों के जवाब रहेंगे और आपकी तैयारी के लिए एक विधिवत तरीके से तैयारी की रणनीति क्या होनी चाहिए उसको बताने का प्रयास करूंगा संक्षेप में। तो चर्चा करते हैं कि आखिरकार लाइव क्लासेस कैसे होंगी और किस प्रकार से आपको उसको अटेंड करना है और किस प्रकार से आपको नोट्स वगैरह प्रोवाइड किए जाएंगे, सारी जानकारी आपको देने वाले हैं। तो BA द्वितीय वर्ष चतुर्थ सेमेस्टर, आप किसी भी सब्जेक्ट, आप मतलब कोई भी सब्जेक्ट लिए हो, sociology, political science, geography, Hindi, अंग्रेजी, संस्कृत, ठीक है, मनोविज्ञान और इसके अलावा दर्शन शास्त्र या अन्य इकोनॉमिक्स और शिक्षा शास्त्र, ये सब जितने भी सब्जेक्ट आपके हैं, सारे सब्जेक्ट के आपको मॉडल पेपर और मॉडल पेपर के खास करके और उसके उसको लेकर के अब की बार मैं pdf notes की भी व्यवस्था करूंगा आप लोगों के लिए, तो उसको लेकर के टेंशन ना लीजिएगा। अपना एप्लीकेशन भी है तो उसको भी आप download कर सकते हैं और टेलीग्राम पर भी आप हमको ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी shukla study point के नाम से सब जगह। तो आपको बता दूं कि अब क्या होने वाला है कि आपके लिए अब बोर्ड पर क्लासेस आने वाली हैं जल्दी, ठीक है, एक दो दिनों से आपकी क्लासेस प्रारंभ हो जाएंगी BA 4th semester की, हर एक सब्जेक्ट की। chapter-1 की संस्कृत की क्लास आज खास करके आप लोगों ने देखी, रात 8 बजे से लाइव हो रही थी अभी। तो आपको बता दूं कि बहुत ही अच्छे तरीके से मैं पढ़ाने का प्रयास करूंगा और उसका pdf भी आपको देने का प्रयास करूंगा, ठीक है, ताकि आप आसानी से पढ़ सकें। और जब परीक्षा की अंत समय आएगा तो उसके लिए मैं मॉडल पेपर तैयार करूंगा, लगभग 3 से 4 मॉडल पेपर मैं दूंगा, उन्हीं को आप देख लेंगे तो आप एकदम से मान लीजिए कि एक भी प्रश्न आपका छूटेगा नहीं और आप अपनी परीक्षा में top भी कर पाएंगे अगर आपने मेरे द्वारा बताए गए 4-5 मॉडल पेपर को आपने आसानी से हल कर लिया। मतलब एक बार मैं डिस्कशन करूँगा, डिस्कशन करने के बाद में आप उन क्वेश्चंस की pdf मैं आपके पास सेंड कर दूंगा, उन्हीं pdf के माध्यम से आप परीक्षा से 5 दिन पहले से उसको प्रैक्टिस करिएगा, 4-5 मॉडल पेपर को लगातार 3 घंटे बैठ करके या 2 घंटे जितनी भी आपकी परीक्षा होगी उसके अकॉर्डिंग। और अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय जो प्रश्नों की श्रृंखलाएं होती हैं उसी प्रकार से मैं मॉडल पेपर सेट करता हूं और ख़ुद मैं बैठ करके उस पर बड़ी मेहनत करता हूं, उसके बाद मैं आप लोगों के लिए मॉडल पेपर बनाता हूं। और रही बात ऑब्जेक्टिव वालों की, तो ऑब्जेक्टिव वालों के लिए ऑब्जेक्टिव मॉडल पेपर मैं शुरू कर दिया हूँ, जल्द ही उसको लेकर के मैंने प्रश्नों को बनाना प्रारंभ कर दिया। जल्द ही आपके समक्ष ऑब्जेक्टिव के मॉडल पेपर मैं एक एक मॉडल पेपर दे दूंगा, ठीक है, 100 क्वेश्चंस के सभी सब्जेक्ट के। उसके बाद में मतलब ये पैरेलल में देता रहूँगा और बाकी आपकी क्लासेस चलती रहेंगी nd year की, मतलब nd year 4th semester की और फर्स्ट ईयर 2nd semester की, ठीक है, सभी क्लासेस होंगी हर एक सब्जेक्ट की और को करिकुलर कोर्स की भी तैयारी होगी। लेकिन 2nd semester के लिए मैं बताना ये चाहूँगा कि अभी जो प्लेलिस्ट पड़ी हुई 2022 की, तो सिलेबस वही है, सिलेबस बदलता नहीं है। अब न्यू एजुकेशन पॉलिसी में बदलेगा लेकिन अभी नहीं बदला हुआ है, तो जब तक चल रहा है वही तब तक वही सिलेबस है। तो वो मॉडल पेपर जो पड़े हुए 2022 वाले उसको आप जरूर देख लेंगे, ठीक है। और बाकी सभी का सिलेबस मैंने डिस्कशन कर दिया है, बस 2-3 सब्जेक्ट आपके बचे हैं। इकोनॉमिक्स का सिलेबस जल्दी मैं दे दू-, दे दूंगा, आप लोग बहुत ज़्यादा उसको लेकर के परेशान थे।
तो BA चतुर्थ semester की लाइव क्लासेस जल्द ही आपकी प्रारंभ होगी, जिससे आप चाहे सब्जेक्टिव आपकी परीक्षा होती है चाहे परीक्षा आपकी ऑब्जेक्टिव हो, दोनों के लिए हेल्पफुल होगा। सभी विषयों की तैयारी आपको shukla study point platform से करवाई जाएगी। और ये विश्वास मानिए कि अब अगले टॉपर आप ही बनोगे BA में। और ये मान करके चलो अपने कॉलेज में अगर आप जो है shukla study point को ज्वाइन करें हैं तो आपके अच्छे अंक आएंगे, ये बात ध्यान रखेंगे। लेकिन अगर आप पूरे कॉलेज जो है shukla study point से पढ़ेगा, प्रश्न ये भी आप लोगों के आए कि सर जी अगर सभी लोग पढ़ेंगे तो टॉप कौन करेगा, तो जो भाई उसमें विधिवत तरीके से मेहनत करेगा वो टॉप अवश्य करेगा, ठीक है। तो इसको लेकर के टॉपर कैसे बनते हैं और टॉपर के लिए क्या-क्या रणनीति फॉलो करनी होती है, इसको लेकर के मैं एक सेपरेट वीडियो बोर्ड पर आपको बनाऊंगा, ताकि वहां पर मैं विधिवत तरीके से आपको समझा पाऊँ, सारी रणनीति आपको बता पाऊँ। तो उसके लिए आप फॉलो करते रहें हमको, जल्द ही दो तीन चार दिनों में आपको वह वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।